हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो है आम के अचार। तो अभी आम के सीज़न है और हर घर में आम के अचार बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे यह जो अचार है ना, ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊँगी और बनाना भी बहुत ही आसान है। और इसे बनाने के बाद जस्ट बना करके रखने की ज़रूरत नहीं, बना बना करके आप तुरंत इसको खा, खाना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ये बनते ही रेडी हो जाती है। तो ये किस ट्रिक से मैं बनाने वाली हूँ, आइए मैं आपको बताती हूँ। तो वीडियो शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे ले लिया है आम को, कच्चे आम है ये, और ये मैंने लिया है 500 ग्राम। और इन आमों को ना हमें छोटे-छोटे टुकड़े काट लेने हैं। तो छोटे-छोटे टुकड़े रहेंगे ना तो ये जो अचार रेडीमेड अचार भी मिलते हैं ना, जैसे छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, तो वो किसी को देना भी आसान होता है, मतलब प्लेट में रखना भी आसान होता है और उसको ख़त्म करना भी आसान हो जाता है। इसलिए छोटे-छोटे टुकड़े वाले अचार जो है ना वो ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। तो यहाँ पे मैंने इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अच्छे से पानी से धो लिया है। अभी क्या करेंगे कि एक थाली में मैं यहाँ पे कॉटन के कपड़े डाल रही हूँ और इसके ऊपर ना आम के जितने भी टुकड़े हैं ना उनको डालना है और हमें इसको अच्छे से सूखने देना है, मतलब धूप में या हवा में। अगर धूप नहीं है तो हवा में सुखा लीजिए, वैसे तो अभी इतनी गर्मी पड़ रही है कि धूप में ही रख दीजिए, तो एक से डेढ़ घंटे में काफ़ी अच्छे से सूख जाएंगे। तो मैं छत पे लेकर आ गई थी और मैंने छत पे ही डाल दिया था उसको सूखने को, और वो सूख रही है। तब तक मैंने यहाँ पे आ गई हूँ नीचे और मैंने यहाँ पे ऑयल गरम कर करके मैं सोच रही हूँ कि ऑयल गरम करके छोड़ दूँ, क्योंकि तेल को ना थोड़ा सा अच्छे से इसके धुआं निकाल लेने हैं और निकालने के बाद इसको ठंडा होने देना है। तो यहाँ पे मैंने तेल को रख दिया है, ऑयल को, ये मस्टर्ड ऑयल है, सरसों तेल ज़्यादा मतलब अचार में वही सबसे अच्छा होता है और आप लोग को पता भी होगा। तो अचार में कभी भी यूज़ करें ना तो सरसों का तेल यूज़ करें। और उसी के साथ में हमें मसाले यूज़ करने थे। यहाँ पे जो मसाले मैं ले रही हूँ उसमें सौंफ है, अजवाइन है, मेथी है, खरा धनिया, जीरा, कलौंजी और गोल मिर्च है। तो ये और साथ ही काली वाली सरसों जिसको अराई भी बोला जाता है, जो कि स्पेशली जिससे अचार बनाए जाते हैं या तड़के वगैरह दिए जाते हैं, तो वो वाले मैं ले लूँगी। और मैं यहाँ पे मोटे वाले राई ले रही हूँ। तो मैंने लिया एक फ्राई पैन। अब इसमें मैं यहाँ मोटे वाले राई ले रही हूँ, आप चाहें तो मोटे वाले और बारीक वाले दोनों मिक्स कर सकते हैं। यहाँ मैंने दो चम्मच राई लिया है, दो चम्मच मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच खरा धनिया लिया है और यहाँ पे मैं मोटी वाली सरसों मैंने ली है, जो मसाले की सरसों होती है, सौंफ ली है मैंने मोटी वाली। और यहाँ पे दो चम्मच मैंने कलौंजी लिया है, दो चम्मच यहाँ पे मेथी, मेथी आप एक चम्मच भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि दो चम्मच ही लेना है अगर आपको मेथी ज़्यादा पसंद नहीं है तो। और उसके बाद खड़ा जीरा मैंने लिया है यहाँ पे दो चम्मच और पंद्रह से बीस मैंने यहाँ पे गोल मिर्च ली है। अब इन सबको ना हमें थी थोड़ा सा हल्का सा हमें इन्हें भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है, कोई कलर नहीं चेंज करना है इसके, सिर्फ हल्का सा गर्म कर लेना है जिससे कि इसके मॉइस्चर है वो निकल जाए और अच्छी पाउडर बन जाए मसाले की। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया। और इसमें मैंने जो कलौंजी, सरसों और कलौंजी, सौंफ और ये मैंने अजवाइन जो यूज़ किया है ना, वो तीनों हम एक एक चम्मच बाद में खड़ा भी यूज़ करने वाले हैं मसाले के साथ में। तो यहाँ पे ये हो गए हैं तो मसाले के गैस को ऑफ़ कर देना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है हमें। और गैस को ऑफ़ करके हमें अब इसे ठंडा होने देना है। तो मैंने यहाँ पे गैस को कर दिया है ऑफ़ और ऑफ़ करने के बाद आप इसको थोड़ा हिला लीजिए और फ्राई पैन में ही मत छोड़िए, तवे पे मत छोड़िए, इसको मसाले को निकाल लीजिए किसी थाली या प्लेट में, क्योंकि अगर ये वहाँ पे रहेंगी ना तो उसकी कुकिंग बंद नहीं होगी और मसाले जल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा करके और थोड़ा गर्म ही रहे तो इसको, इसकी पाउडर बना लेनी है। पाउडर ना हमें एकदम बारीक बनानी है, ना एकदम से हमें मोटी बनानी है। तो ये हो गई है। अब यहाँ पे मैं इसको ठंडा, मैंने ठंडा कर लिया है। तो चलिए अब इसके पाउडर बना लेते हैं। तो ये सारे जो मसाले हैं ना, इसके मतलब दरदरे हमें बनाने हैं पाउडर, बारीक एकदम नहीं करना है और ये मोटा भी एकदम नहीं रखना है। तो मैं कैसा कर रही हूँ ये मैं आपको दिखाती हूँ करके यहाँ पे। तो ये मैंने डाल दिया है। और अब तक वीडियो अगर आपको मेरी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। तो लीजिए मेरे मसाले के पाउडर भी बन चुके हैं ये। अब इससे ज़्यादा मैं नहीं करना है तो मैं यहाँ पे इन सबको निकाल लेती हूँ अभी और एक बाउल में मैं निकाल के रख लेती हूँ। तो देखिए ये हो गई है। अब यहाँ पे आम के जो टुकड़े हैं ना वो सूख चुके हैं, तो उसको मैं नीचे लेकर आ गई हूँ और इसको आपको डाल देना है एक बाउल में और इसमें कम से कम तीन से चार चम्मच भर के नमक डाल करके और इसको थोड़ा सा इसको आधे से एक घंटे के लिए आपको इसको ढक के छोड़ देना है, साइड में रख दीजिए, जिससे कि इसके थोड़े बहुत जो पानी होंगे ना वो रिलीज़ करेंगे, छोड़ेंगे, तो उसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। और ये अचार बनते ही खाने के लिए हो जाती है रेडी। बस एक से दो घंटे धूप दिखाएँ और उसके बाद आप खाते रहिए। और तीन से चार घंटे का धूप आप दो तीन दिन दिखा अगर दिखा लें तो आराम से आप इसको दो तीन साल तक तो इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं इस अचार को। इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जिस तरीके से मैं बता रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। एक घंटे के बाद अभी देख रही हूँ कि इसमें पानी थोड़े थोड़े निकल रहे हैं। तो इसमें अब आपको डालना है भर भर के लाल मिर्च पाउडर। <laughs> भर भर के मतलब बहुत मत डाल लीजिएगा, मैंने तीन चम्मच डाला है, दो चम्मच मैंने हल्दी डाला। और यहाँ पर मैं कलौंजी डाल रही हूँ, खड़ा कलौंजी एक आधे चम्मच मैंने डाले हैं, बड़े चम्मच है इसलिए। और सौंफ है, टीस्पून से आप एक एक टीस्पून डालिए। एक चम्मच मैंने भर के यहाँ पे सौंफ डाली है, अजवाइन डाल दी है, हींग डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने हींग भी डाल दी है। अब हमने जो मसाले रेडी किए हैं ना वो मसाले, अब आप पूछ रहे होंगे नमक हमने नहीं डाला, तो नमक हमने ऑलरेडी डाला था ना और भर के डाला था तीन चार चम्मच भर के, अब उससे ज़्यादा नमक की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, मसाले मिक्स करने के बाद अगर आपको लगे ना तो टेस्ट करने के बाद अगर कम ज़्यादा हो, कम लगे तो आप वहाँ पे ही यहीं पे मिक्स कर लेना है आपको, क्योंकि बाद में उसके बाद बहुत मुश्किल है। उसके बाद आप डालेंगे तो टेस्ट अचार के बहुत अच्छे नहीं रहेंगे।
तो यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर दिया है और जो मसाले हमने पाउडर बनाए थे वो भी तीन चार चम्मच भर के डाले हैं। बाकी जो एक्स्ट्रा बच जाए तो उसको रख दीजिए अगले मसाले के लिए। और एक कप भर के मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ। तो ऑयल पहले एक कप भर के डालना है और पहले मिक्स करना है कि जिससे कि मसाले के साथ में ऑयल और ये आम के टुकड़े जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। और बाद में हम इसे जब जार में भरेंगे ना उस टाइम पे ऊपर से और थोड़ी सी सरसों के तेल डाल देंगे। तो मस्टर्ड ऑयल और थोड़ा सा ऊपर से डाल देने से क्या होता है ना कि अचार बहुत अच्छे से आप इसको दो से तीन घंटे अचार के जार पे मलमल के कपड़े बांध करके धूप दिखाइए और उसको और उस आराम से उसको दो तीन दो तीन दिन दिखा कर रख लीजिए, तो काफ़ी लॉन्ग टाइम चलता है। और इसी के लिए मैं यहाँ पे सिरका यूज़ मैंने किया है। एक बाउल सिरका आपको वाइट वाले विनेगर जो है ना वो विनेगर आप ऐड कर दीजिए, जिससे कि ये अचार जो है ना लॉन्ग टाइम तक ख़राब नहीं होंगी, बहुत अच्छी। क्योंकि सिरका अब बहुत लोग अचार को खट्टा करने के लिए करते हैं, यूज़ करते हैं, बट मैं यहाँ पे चूँकि आम के अचार को क्या खट्टा करना है तो इसको सिर्फ विनेगर जो मिक्स किया जाता है ना आम को फंगस लगने से बचाने के लिए आम के अचार को। जैसे रेडीमेड अचार भी होते हैं ना तो उसमें ना बहुत सारी क्वांटिटी में उसमें विनेगर यूज़ किया जाता है, जिससे कि वो उसमें कोई फंगस ना लगे। तो यहाँ पे ये हो गए हैं, अभी अचार हमने डाल दी। तो हमने बनाया है घर के जो होते हैं पारंपरिक अचार होते हैं उस टाइप से बनाया है हमने, हमने रेडीमेड तरीके से नहीं बनाया है। लेकिन ये रेडीमेड अचार जो होते हैं ना, मतलब जिस टाइप से वो रह जाते हैं लॉन्ग टाइम, उसको कोई ज़्यादा धूप वगैरह नहीं दिखाया जाता है, उसी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम मार्केट से अचार लेते हैं तो उसको हमको धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस खाते जाइए, यूज़ कीजिए और वो ख़त्म हो जाती है, फंगस भी नहीं लगते। तो ऐसे ही करना है, इसे भी, ये भी वैसे ही होगी। तो लीजिए हमारे आम के अचार तो बन के रेडी हो गए हैं। तो इसको मैं धूप में डाल देती हूँ और मुंह पे आपको कॉटन के कपड़े बांध करके और चार से पाँच घंटे की धूप आपको इसको दिखानी है, तीन से चार दिन। और आप उसमें आप मतलब इसको खा भी सकते हैं और धूप दिखा करके रख लीजिए, दो साल तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो चलिए, मेरी वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन।